आपका जिन्यूस की खास पेशकस जोतिश गुरू में मैं हूँ आपके साथ जोतिश गुरू शिरोमनी सचिन मित्रो आज हम आपको बताएंगे कि कामदा एकादशी की महिमा क्या है कामदा एकादशी कब है ये भी आपको बताया जाएगा और उसके शुब मोहुर्ट से भी आपको अवगत कराएंगे मित्रो हर दिन की तरह दैनिक राशी फल की चर्चा होगी अंक राशी के आधार पर भी आपको आपका भविश्य फल बताया जाएगा लेकिन आज वास्तु रहिस से बहुत खास होने वाला है और बच्चों के लिए सफलता का महा उपाए सफलता का गुरू मंत्र आपके साथ साजा किया जाएगा अब सबसे पहले शुरुवात कर रहेते हैं आज के दिव्व महमंत्र से ओम हरीम शरीम क्लीम लक्षमी नारायनाय नमा इस महमंत्र का 108 बार अगर आप कमल गट्टे की माला से जाब करें लाल चंदन की माला से जाब करें तो यकीन मान के चलिए आपका कारिया बनेगा आपको धन का लाब होगा लेकिन विधी क्या रहेगी अपने घर की उत्तर दिशा की और बैठ जाएं लाल आसन पर बैठ जाएं और एक दीपक जलाकर इस महमंत्र का जाब जरूर करें आगे के और बढ़ते हैं अवगत कराते हैं आज के पंचांग से दिनांक 18 एपरेल 2024 दिन गुरुआर चैत्रमास शुकल पक्ष की दश्मीति थी नक्षत्र रहेगा अशलेशा उपरांत मघा चंद्रमा करकराशी में ही संचरन करेंगे उसके उपरांत सिंगराशी में प्रवेश कर जाएंगे दिशा शूल होगा दक्षन दिशा यानि कि दक्षन दिशा की और यात्रा ना करें अगर आपको मजबूरी में करनी हैं तो प्रभु का सिम्रन करके भगवान हरी का ध्यान करके यात्रा कर सकते हैं आए मित्रों आगे क्यों बढ़ते हैं अफगत कराते हैं आज के शुब समय से आज का शुब समय आपके समक्षे सुभे नौ से साड़े दस के मध्धे ये समय रहेगा किसी नई कारे की शुरुवात करनी है किसी कागस पर किसी पेपर पर हस्ताक्षर करना है तो भाई इस समय का भरपूर लाब उठाईए सद्युप्योग करिये समय का लाब अवश्य ही होगा आए मित्रों अब आपको बताते हैं आज का अभिजीत मोहुर्द आज के अभिजीत मोहुर्द का समय रहेगा सुभे 11.55 से दोपहर 12.00 कर 46 मिनट तक का तो भाई इस समय आपको किसी महत्तुपुन कारे के लिए निकलना है किसी कागस पर साइन करने हैं या फिर किसी डील के लिए जाना है तो इस अभिजीत मोहुर्द में आपको सफलता निश्चित तोर पर प्राप्त होगी मित्रो ठीक इसके विपरीत होगा राहुकाल जिससे आपको बचना है दोपहर डेड से तीन के मध्धय समय है किसी भी नई कारे के शुरुआत इस समय ना करें वरना नुक्सान की संभावना अवश्य ही रहेगी विशेकी और आते हैं और आपको बताते हैं कि कामदा एकादशी की महिमा क्या है देखिए चैत्रमास के शुकलपक्ष की एकादशी को कामदा एकादशी के नाम से जाना जाता है इस दिन भगवान विश्नु की पीले फल और फूलों से पूजा करने पर सभी पाप और शाब नस्ठ हो जाते हैं सभी दोस्ट नस्ठ हो जाते हैं तो आप इस दिन भगवान विश्नु की उपासना जरूर करें कामदा एकादशी का उपवास रखने से अक्षय पुन्ने की प्राप्ती के साथ ही अच्छी सेहत अच्छा स्वास्त आपको भगवान श्रीहरी के परमाशिरवात से मिल जाता है इस दिन विशेश तोर पर भगवान विश्नु और देवी लक्षमी की उपासना करने से घर की दरिद्रता का नाश होने के साथ ही परिवार के सभी लोग सेहत मंद हो जाते हैं यानि आपको रुके उए धन की प्राप्ति करनी है तो भगवान विश्नु की और लक्षमी जी की उपासना करिए हिंदू नवर्ष की शुरुआत होते ही जैसे ही ये नवर्ष शुरू हुआ है यह है पहली एकादशी है मित्रो इस दिन भगवान विश्नु की उपासना आपको अवश्य करनी चाहिए कामदा एकादशी की तिथी की शुरुआत 18 अपरेल 2024 शाम 5 बचकर 31 मिनट पर होगी और इसका जो समापन है वह 19 अपरेल 2024 की रात 8 बचकर 4 मिनट पर होने वाला है तो मित्रो ओदिया तिथी के हिसाब से 19 अपरेल 2024 को कामदा एकादशी का विरत पुपवास आप कर सकते हैं आईए मित्रो बात करते हैं कामदा एकादशी का वो अचूक और सिद महाँ पाए जो हर तरीके से आपको लाभानवित जरूर करेगा देखे कामदा एकादशी पर अपने दामपत्त जीवन के कलह कलेश खत्म करने के लिए पीले फूलों की माला पति-पत्नी दोनों मिलकर संयुक्त रूप से भगवान विश्नु को अर्पित करें देवी लक्ष्मी को अर्पित करें ऐसा करने से आपका दामपत्त जीवन मधुर होगा आपके आपसी वादविवाद खत्म हो जाएंगे मित्रो अक्सर लोग हमसे कहते हैं कि पैसा बिमारियों पर खर्च हो जाता है तो यदि आपका पैसा भी बिमारियों पर खर्च हो रहा है बिल्कुल ना घबराएं अपने घर के उत्तर पूरुवाले कोने में याने की इशान कोन में बिल्कुल इसको नीट इन क्लीन रखिए साफ सुत्रा रखिए और भगवान विश्नु के 108 नामों का जाप इसी दिशा की और चेहरा करके आपको करना है ये नोट कर लीजिए भगवान विश्नु के 108 नामों का जाप करिए मित्रो यदि गुप्त शत्रूं से अब बहुत ज़्यादा परेशान है गुप्त शत्रूं ने आपको घेर लिया है समझ नहीं आप आ रहा कि कौन आपका मित्र है कौन शत्रू है परेशान ना हूँ सुभह के समय सनान करके साफ कपड़े पहन लीजिए और किसी पीले आसन पर बैट कर नारायन कवच का कम से कम तीन बार पाट करिए ये अचूक पाट है कभी भी आप इस पाट को कर सकते हैं लेकिन इसमें आपको स्वच्छता का विशेश तोर पर ध्यान रखना होगा कामदाए कादशी के दिन सुभह के समय आप सिनान करें हलके पीले रंग के वस्तर पहन कर अपने घर की पूर्व दिशा की और चेहरा करें भगवान गणेश का ध्यान करके भगवान विश्नु के सामने शुदघी का एक दीपक जलाएं और पीली मिठाई वहाँ पर सामने रखतें अब अपने मन की कामना को कम से कम तीन बार दोराईए क्योंकि ये तिथी है कामदाए कादशी तो अपनी कामना को कम से कम तीन बार जरूर दोराईए और विश्णू सहस्त्र नाम का पाट आप कर लीजिए मित्रो पाट के बाद पीली मिठाई का भोग भगवान विश्णू को लगाईए और जरूरत मंदो बच्चों में बांड दीजिए यह छोटा सा उपाए आपकी किस्मत को चमका सकता है और जरूरत मंद बच्चों का कहीं न कहीं आपको आशिरवाद भी जरूर मिलेगा तो मित्रो आज के विशे में इतना ही फिर किसी नए विशे को लेकर जोतिश गुरू आपके समक्षाएंगे जोड़ेरी के जिन्यूस के साथ दीजी मुझे इजाज़त नमस्कार